Wherever we go, we'll always know.
Hi guys, welcome to the love and light 369 tarot. कैसे हो आप सभी? उम्मीद है आप सभी बहुत अच्छे होंगे और अपनी लाइफ में आगे बढ़ रहे होंगे। सो गाइस, मैं हाजिर हूँ आप सभी के सामने एक और रीडिंग लेके, और रीडिंग होगी CUREEN FEELINGS करंट एनर्जीज़ के लिए। देखेंगे कि इस वक्त आपके पर्सन की एनर्जीज़ आपके लिए क्या है, इस वक्त तो आपके बारे में क्या सोच रहे हैं, कैसा फील कर रहे हैं, उनके फीलिंग इमोशन थॉट्स आपके लिए क्या हैं। सो, ये एक general timeless and collective reading है, आप इसे जब मर्जी देख सकते हो, आपको हेल्प करेगी। और अगर आप मुझसे पर्सनल रीडिंग लेना चाहते हो तो स्क्रीन पर व्हाट्सएप नंबर दिए गए हैं, आप उस पर कांटेक्ट कर सकते हो। सो, चलिए रीडिंग को शुरू करते हैं और देख लेते हैं क्या आता है रीडिंग में। So be positive guys and let's see कि करंटली um, क्या चल रहा है आपके पर्सन के दिलो दिमाग में, आपके लिए वो क्या सोच रहे हैं आपके बारे में, इस रिश्ते के बारे में, उनकी overall energy. So let's start. Justice, the Hierophant, <clears throat> Queen of Wands, Nine of Swords. Bottom of the deck से एस ऑफ कप्स की एनर्जी है। आपके person Libra, Taurus, Aries, Leo, Sagittarius, Gemini, Aquarius, ये साइन आपके पर्सन के हो सकते हैं। मेष सिंह धनु राशि, मिथुन तुला कुंभ राशि और वृषभ राशि, ये साइन हो सकते हैं आपके पर्सन के हो। नवंबर का मंथ उनका बर्थ मंथ हो सकता है, या फिर मई मंथ या सितंबर मंथ, इनका बर्थ मंथ हो सकता है ये। इनकी बर्थ डेट इलेवन फाइव, किसी भी किसी भी मंथ की फाइव, थर्टीन, नाइन या वन, नंबर वन, ये किसी भी मंथ की पहली तारीख हो सकते हैं, इनका, इनकी डेट ऑफ बर्थ हो। अप्रैल मंथ इनका बर्थ मंथ हो सकता है, क्योंकि वो भी मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। सबसे पहले यहाँ पर जस्टिस की एनर्जी आई है गाइस। सबसे पहली चीज़ तो मे बी हो सकता है कि आपके पर्सन अभी हाल फिलहाल किसी तरीके के लीगल इशू में फंसे हुए हैं, कोई ना कोई लीगल इशू से वो जूझ रहे हैं, कोई लीगल इशू वो फेस कर रहे हैं अपनी लाइफ में, ऐसा मुझे यहाँ पर दिखाई देता है। उदास है ये, बट अपनी उदासी को किसी को भी नहीं दिखा रहे हैं। अपनी उदासी को एक एक फेक स्माइल के पीछे उन्होंने छुपा रखा है। चीज़ें उनकी लाइफ में इतनी अच्छी नहीं चल रही हैं। लाइक मुझे ऐसा दिखाई देता है कि जैसे वो खुद अपनी लाइफ में बैलेंस करने की कोशिश कर रही है, जैसे कि वो खुद जो है चीज़ों को बेटर बनाने की कोशिश कर रही हैं, चीज़ों को अच्छा करने की कोशिश कर रहे हैं, बट उनकी लाइफ में ना एक उदासी सी दिखाई देती है। किसी तरीके का कुछ KARMIK वो फेस कर रहे हैं अभी हाल फिलहाल अपनी लाइफ में, कुछ ना कुछ कर्मा वो फेस कर रहे हैं, कुछ ना कुछ KARMIK चीज़ों से वो कोई ना कोई KARMIK चीज़ उनको परेशान कर रही है। ये कोई लोग, ये लोग भी हो सकते हैं, या जैसे कुछ लोग होते हैं ना अपनी जॉब में खुश नहीं होते, जो वो काम कर रहे हैं उसमें खुशी नहीं है, क्योंकि वो कहीं ना कहीं शायद वो उस लेवल की है ही नहीं कि you know soul level का काम नहीं है वो। आ, वो वो KARMIK है कि मतलब वो काम करना पड़ रहा है because ज़रूरत है, लेकिन मन से किया गया काम नहीं है, दिल जहाँ लग जाए वो वाला काम नहीं है। तो यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि जैसे आपके जो पर्सन है बहुत उदास हैं, परेशान हैं, कुछ ना कुछ कर्मा से वो डील कर रहे हैं अपने, कोई ना कोई कर्मा हाल फिलहाल वो फेस कर रहे हैं अपनी लाइफ में। ऑलराइट, एंड uh, मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई देता है, अगर मैं यहाँ पर देखूँ तो हायरोफेंट की एनर्जी है। uh, हो सकता है कि आप किसी ऐसे इंसान से डील कर रहे हो जो खुद एक जो खुद एक स्पिरिचुअल पर्सन है, you know spirituality में है, मे बी, ओके। सबके लिए नहीं है मैसेज, जिसके लिए है उसको मिल गया होगा। मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है कि आ, ये ये कुछ ना कुछ इनका फैमिली इशू भी चल रहा है, लाइक you know इनका कुछ पर्सनल इशू भी है, आ, ऐसा दिखाई देता है। और जहाँ तक कि मैं देख रही हूँ आपके जो पर्सन है वो हैप्पी रहने की कोशिश कर रहे हैं, मतलब कोशिश कर रहे हैं कि मेरी ज़िंदगी में खुशियाँ आ जाएं, एक एक हैप्पीनेस, हैप्पी रहने की कोशिश करना, लेकिन आ, वैसा कुछ हो नहीं पा रहा। मुझे देखो यहाँ पर ऐसा भी दिखाई देता है कि आपसे शादी करना चाहते हैं। मुझे यहाँ पर ऐसा भी दिखाई देता है कि इनका कुछ है, कुछ ना कुछ पैशन है डेफिनेटली, जो कि ये फॉलो नहीं कर पा रहे हैं। मतलब इनका मन है कुछ करने का कि मैं ये करूँ, ठीक है, आ, लेकिन वो उस अकॉर्डिंग नहीं कर पा रहे, या तो वो सोर्सेज रिसोर्सेज नहीं है उनके पास या सपोर्ट नहीं है उनके पास, तो ऐसा कुछ भी है यहाँ पर।
आपकी तरफ अट्रैक्टेड है, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टेड है, अट्रैक्शन है यहाँ पर, आपको मिस भी करते हैं, आपकी स्माइल उनको बहुत अच्छी लगती है एंड आपकी एनर्जी भी उनको बहुत अच्छी लगती है, बहुत पॉजिटिव सी एनर्जी आप उनको देते हो कहीं ना कहीं। आ, बहुत पॉजिटिव वाइब्स, बहुत पॉजिटिव एनर्जी आपसे उनको मिलती है। एंड uh, मैं यहाँ पर ऐसा देख रही हूँ कि आपके पर्सन आपको पसंद बहुत करते हैं। ओके, यहाँ पर मुझे दिखाई देता है कि एक स्ट्रॉन्ग अट्रैक्शन भी है और वो आपको पसंद भी करते हैं। क्यों करते हैं? क्योंकि आप एक पॉजिटिव माइंडसेट वाले पर्सन हो। मे बी आप पॉजिटिविटी स्प्रेड करते हो, आप हैप्पीनेस स्प्रेड करते हो। सो, ये चीज़ जो है उनको अट्रैक्ट करती है आपकी तरफ। थोड़े से परेशान भी है, ऐसा दिखाई देता है जैसे कि पूरे दिन भर तो वो स्माइल करते रहेंगे, पूरे दिन भर तो वो खुशी खुश रहेंगे, लाइक you know एक फेक स्माइल, क्योंकि मैं यहाँ पर रियल स्माइल नहीं देख पा रही हूँ कि सबके सामने दिखाएंगे कि मैं खुश हूँ, हैप्पी हूँ, सारा काम ऐसा कर रहे हैं वो। और आ, एक तरफ है यहाँ पर कि आ, रात का टाइम या ऐसा टाइम जब वो जब उनके आसपास कोई नहीं होता, वो अकेले होते हैं, तब वो बहुत परेशान होते हैं। मुझे तो दिखाई देता है जैसे कि इनके लिए पूरे दिन भर में अगर कोई मुश्किल समय रहता है तो वो रात का रहता है, क्योंकि इनको नींद नहीं आ पाती है, एनजाइटी होती है, बेचैनी सी होती है। और you know यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई दे रहा है कि आपके पर्सन इतने परेशान क्यों हैं। आपके पर्सन इसलिए इतने परेशान हैं क्योंकि इनके मुताबिक चीज़ें नहीं हो रही हैं। ये जिस तरीके से चाहते हैं ना कि चीज़ें होनी चाहिए, उस तरीके से चीज़ें नहीं हो रही हैं, इसलिए ये एनजाइटी में, इसलिए इतने परेशान हैं। ये, ये ऐसा दिखाई देता है जैसे कि ये अंदर से हैप्पी नहीं है, ये अंदर से खुश नहीं है, ऐसी एनर्जी है इनकी। Five of Pentacles, yes, again वही एनर्जी है, टेन ऑफ पेंटिकल्स। गाइस मुझे यहाँ पर <clears throat> ओके, um, हो सकता है आप में से कुछ लोग मैरिड हो, हस्बैंड एंड वाइफ हो, एंड आप दोनों का डिवोर्स का कुछ इशू चल रहा है यहाँ पर कि लाइक you know या तो आप दोनों का डिवोर्स होने की नौबत आ गई है, चीज़ें इतनी ख़राब हो गई है, या फिर आप दोनों का डिवोर्स क्लियर नहीं हो पा रहा है, मतलब वो हो ही नहीं पा रही, चीज़ें अटकी हुई हैं, स्टक हैं। और यहाँ पर फैमिली का बहुत बड़ा इशू रहा है, बहुत बड़ा रोल रहा है फैमिली का। आ, मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है जैसे कि आप भी चाहते हो कि ये रिश्ता रहे, ये रिश्ता जुड़ा रहे, आ, रिश्ते में प्रॉब्लम ना आए, लेकिन फैमिली बड़ा इशू क्रिएट कर रही है यहाँ पर।
फैमिली जो आपके इन लॉज हैं उनकी तरफ से शायद आपको सपोर्ट उस तरीके का नहीं मिल पा रहा है, या आपके पर्सन को कोई ये गाइड करने वाला नहीं कि अपनी लाइफ को संभालो। सब यही कह रहे हैं कि ठीक है डिवोर्स लो, डिवोर्स लो, ख़त्म करो, जैसे सब यही चीज़ कह रहे हैं, लेकिन आप चाहते हो कि वो समझे थोड़ा सा। आप आई थिंक आपके मन में है आपको रिश्ता ख़त्म नहीं करना है, ऐसा दिखाई देता है मुझे यहाँ पर। ओके, तो देखो आपके जो पर्सन है उनकी एनर्जी मैं बता देती हूँ। आप अपने हस्बैंड या वाइफ के लिए जिनके लिए भी रीडिंग देख रहे हो, वो क्या है कि वो खुद परेशान है, ठीक है, वो खुद परेशान है, लेकिन और आपके बारे में सोचते भी हैं नो डाउट, लेकिन वो आ, खुद से कोई फैसला नहीं ले पा रहे हैं। ओके, खुद से कोई डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं, यहाँ पर स्टक एनर्जी है उनकी। हस्बैंड वाइफ का जो केस चल रहा है डिवोर्स का, वह उस उस बेस पर मैं बता रही हूँ यहाँ पर। Okay, and now overall energy को अगर मैं देखूँ यहाँ पर तो देखो गाइस, यहाँ पर मुझे ऐसा दिखाई देता है कि आपके पर्सन ना आपको चाहते तो इतना है कि वो आप अब वो आपके अंदर अपना लाइफ पार्टनर देखते हैं, ठीक है, और उनको ऐसा लगता है कि आपसे बेटर लाइफ पार्टनर उनको कोई और नहीं मिलेगा एंड बहुत खुश रहेंगे ये आपके साथ, इनको ऐसा महसूस होता है। लेकिन यहाँ पर आ गई है फाइव ऑफ पेंटिकल्स की एनर्जी और वहाँ पर नाइन ऑफ सोर्ड्स। आप देखो दोनों कहीं ना कहीं सिमिलर सी एनर्जी है। उसने भी वहाँ पर अपने चेहरे पे हाथ रख रखा है, इसने अपना चेहरा, ये हताशा और निराशा का का मैसेज देता है, you know ये जेस्चर जो है, जैसे हताश हो गया इंसान, हार सा गया है, निराश है बहुत ज़्यादा, अब अब ऐसा लग रहा है जैसे कोई रास्ता ही ना दिख रहा हो, तो ये वैसी एनर्जी है यहाँ पर। Okay, five of pentacles, you know यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है जैसे कि इनका ना uh, इनकी प्रॉब्लम ये खुद है, इनकी रिस्ट्रिक्शन ये खुद है। जैसे कि इनका इनके दो मन है, एक मन कहता है कि इनको आपसे बात करनी चाहिए, ठीक है, एक मन, क्योंकि यहाँ पर एस ऑफ वॉन्ड्स है, एक न्यू बिगिनिंग का कार्ड है यहाँ पर। एक मन कहता है कि इनको आपसे बात करनी चाहिए, एक मन कहता है कि आ, अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल करना चाहिए। तो यहाँ पर ना आ, ये बहुत बुरी तरीके से फंस गए हैं, ऐसा नज़र आता है जैसे ये आपकी तरफ आते आते रुक जाते हैं, क्योंकि यहाँ पर दरवाज़ा है और यहाँ पर उसकी चाबी है। बस उठ के इसको ये चाबी को इस दरवाजे में लगा के इससे बाहर निकलना है, बस इतना सा नहीं हो पा रहा। ऐसा लगता है जैसे कि बहुत पास आके फिर ये दूर हो जाते हैं। जैसे आपको आपसे बात करने का इतना मन करता है इनका कि कॉल करते करते रुक जाते हैं या मैसेज करते करते रुक जाते हैं, वहीं स्टॉप हो जाते हैं।
यहाँ पर डेफिनेटली फैमिली की तरफ से प्रॉब्लम्स हैं इस रिश्ते में, ये मुझे दिखाई देता है कि फैमिली का इशू है। इनकी फैमिली शायद थोड़ी पुराने ख्यालातों वाली है कि वो इनको लगता है कि वो नहीं समझेंगी कभी, हमारी जो फीलिंग्स हैं उनको वो कभी नहीं समझेंगे और कभी उस चीज़ की वैल्यू नहीं करेंगे। एंड इनको भी कहीं ना कहीं सही गलत मालूम है कि क्या सही है क्या गलत है, बट इनको लगता है कि uh, ये अपनी सोच में तो ठीक है लेकिन दूसरे की सोच को नहीं बदल सकते हैं। और I think इनकी फैमिली की सोच बहुत अलग है। और अगर मैं इनकी ही देखूँ ना एनर्जी, इनकी इंटेंशन देखूँ, तो ये आपके अंदर अपना लाइफ पार्टनर देखते हैं, एक अच्छा supportive life partner, alright. लेकिन यहाँ पर मजबूरी है एक तरीके से आप ये कह सकते हो, जैसे कि मजबूर है अपने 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 फैसले को लेकर के, जैसे ये ये खुद का फैसला नहीं ले सकते, इनको कुछ चीज़ें परेशान करती है। जब भी ये सोचे ना कि ठीक है आ, मुझे मेरी खुशियों के बारे में सोचना है, आ, मुझे मेरी लाइफ देखनी है, मुझे पता है कि वो मेरे लिए अच्छी पार्टनर है या अच्छा पार्टनर है, तो मुझे फिर इसके लिए स्टैंड लेना है चाहे सब लोग मेरे अगेंस्ट हो जाएं, तो वो वाली जो चीज़ है ना वो ये नहीं कर पाते। क्यों? क्योंकि इनके मन में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कि इनको रोकती है, कुछ ऐसी ऐसी बातें कि नहीं ऐसा हो जाएगा, नहीं वैसा हो जाएगा, लाइक ये करना, ये कर भी लेंगे, ये करना भी चाहते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें डेफिनेटली इनकी पर्सनली ऐसी हैं जहाँ इनको ऐसा लगता है कि नहीं, मेरा ये एक स्टेप मेरे अपनों को बहुत तकलीफ़ दे देगा, या you know उन, उनके उनके लिए बहुत बहुत अजीब हो जाएगी सिचुएशन, कुछ ऐसा। क्योंकि यहाँ पर क्लियर दिखाई देता है कि यहाँ पर अगर आपके पर्सन आपसे दूर है तो उसके पीछे मजबूरी है, ये मजबूर है आपसे दूर रहने पर, रहना नहीं चाहते, लेकिन क्योंकि एक पैशन मुझे दिखाई देता है, मुझे क्रेविंग दिखाई देती है, मुझे ऐसा दिखाई देता है जैसे वो सोचते हैं ना जब भी आपके बारे में इमेजिन करते हैं तो उनको हैप्पीनेस नज़र आते हो आप, एक एक हैप्पीनेस you know एक होता है ना कि आ, अगर उस शख्स का साथ मिल गया तो हमारी दुनिया ही बदल जाएगी, एक अलग ही दुनिया हो जाएगी। तो you know वैसा ही है यहाँ पर कुछ कि जब ये सोचते हैं तो इनको खुशियाँ नज़र आती हैं, लेकिन कुछ चीज़ें इनको रिस्ट्रिक्ट भी यहाँ पर करती हैं। हिम्मत नहीं ला पा रहे आपके लिए स्टैंड लेने के लिए, वो हिम्मत नहीं आ रही कि मैं स्टैंड ले लूँ करके, तो उस हिम्मत की थोड़ी कमी है यहाँ पर। ऑलराइट, थोड़ी सी हिम्मत की कमी है, हिम्मत नहीं कर पा रहे एक्चुअली अपने अकॉर्डिंग चीज़ों को करने के लिए। एंड मुझे यहाँ पर ऐसा दिखाई देता है कि इस कनेक्शन के लिए, इस कनेक्शन के सक्सेसफुल होने के लिए थोड़ी हिम्मत दिखानी पड़ेगी। लेकिन वही ना कि ये ये रुक जाते हैं, इनको कुछ बातें रोक देती हैं, अम, कुछ सोच के ये रुक जाते हैं कि नहीं ऐसा कर दिया तो ऐसा हो जाएगा। ओके, ये प्रेशर तो है इनके इनके ऊपर। डोर टू स्पिरिट, आपके पर्सन ना अभी स्पिरिचुअल भी हो रहे हैं, आपके लिए काफ़ी रोमांटिक फीलिंग्स हैं उनके मन में। ऑलराइट, एंड ब्लॉसमिंग अबंडेंस, आप उनको एक अबंडेंस के जैसे लगते हो। जो चीज़ हमें खुशी देती हो वो अबंडेंस से कम नहीं होती है, राइट। इनको ऐसा भी लगता है गाइस कि अगर आपका प्यार इनको मिला ना तो इनकी ज़िंदगी में किसी चीज़ की कमी नहीं रहेगी, बाकी सारी चीज़ें तो ये इनके लिए बाएं हाथ का खेल है, ऐसा है कुछ। अगर आपका साथ मिल जाए, अगर आपका प्यार, आपका सपोर्ट मिल जाए तो। ये स्पिरिचुअल भी हो रहे हैं आजकल। सिक्स चक्रा, आर्केंजल मैट्रियन, कुछ क्लियरिटी ये चाहते हैं अपनी लाइफ में। क्लियरिटी में अगर मैं इस एनर्जी को देखूँ तो ये क्लियरिटी में कुछ ऐसा चाहते हैं कि हम दोनों क्यों मिले, आप और ये, ठीक है। इनका सोचना ये है कि ये आपसे क्यों मिले, क्यों बिछड़े, क्या आगे कुछ होना है, क्या हम दोनों का ही एक साथ लिखा है, या फिर अब हमें अलग हो जाना है, अब हम कभी नहीं मिलेंगे। तो ऐसे सवाल हैं इनके मन में, तो उनके जवाब जैसे कि इनको चाहिए, कुछ क्लियरिटीज़ इनको चाहिए, इनके इनको इनके मन में कुछ सवाल उठते हैं उनकी क्लियरिटीज़। यस, केयरिंग कनेक्शन, ये रिस्पेक्ट करते हैं आपकी इस कनेक्शन की डेफिनेटली, लेकिन आ, इनको इस कनेक्शन से रिलेटेड कुछ क्लियरिटीज़ भी चाहिए। ओके, एंड यहाँ पर फर्स्ट चक्रा है जो कि रूट चक्रा का कार्ड है, और रूट चक्रा कहीं ना कहीं करेज को बताता है। और यहाँ पर अगर इस एनर्जी से मैं रिलेट करूँ तो यहाँ पर हिम्मत ही चाहिए। तो इनका आ, इनके मन में सवाल उठते हैं, आ, हिम्मत भी नहीं हो पा रही है कुछ चीज़ों के लिए, आ, मन में डर है, बट ये दिखाई देता है कि आपकी रिस्पेक्ट करते हैं, आपसे प्यार भी करते हैं और आपकी परवाह भी करते हैं। ये मुझे यहाँ पर क्लियरली दिखाई देता है। ऑलराइट, सो या कुछ चीज़ें ना गाइस ऐसी होती हैं कि आ, आ, मजबूर कर देती है इंसान को। कभी कभी ना लोगों को आ, कोई चीज़ बहुत प्यारी होती है लेकिन अपनी मजबूरियों की वजह से उस चीज़ से दूर होना पड़ता है। कुछ ऐसी मजबूरियाँ जो कि कभी कभी वो किसी को शेयर भी नहीं कर सकते कि भाई मेरी ये मजबूरी है, वो बता भी नहीं सकते उस चीज़ को। एंड वो अंदर ही अंदर घुट रहे होते हैं क्योंकि वो बताना तो चाहते हैं, क्योंकि वो धोखेबाज का या ऐसा कोई भी टैग नहीं लेना चाहते, आ, इसलिए वो बताना भी चाहते हैं, लेकिन कुछ चीज़ें कहते हैं ना, हर चीज़ बताई नहीं जाती है, तो वही इनके साथ भी यहाँ पर हो रहा है। तो ये प्यार करते हैं आपसे और ये कभी भी नहीं चाहते कि आप इनके बारे में ऐसा सोचो कि इन्होंने आपको धोखा दे दिया। मतलब ये चीज़ सोच के भी इनको तकलीफ़ होती है, इस चीज़ की भी तकलीफ़ है कि पता नहीं आप क्या सोच रहे होगे, कहीं धोखेबाज तो नहीं मान रहे हो इनको, क्योंकि इनकी कभी ऐसी इंटेंशन नहीं रही कि आपको धोखा दे। ओके, ये इंटेंशन इनकी नहीं रही है कभी भी। इनको ऐसा फील होता है कि आप मूव ऑन कर चुके हो। कभी-कभी इनको ऐसा महसूस होता है कि आप आगे बढ़ चुके हो अपनी लाइफ में। और ये यहाँ पर सेकंड मैसेज है कि ये आपको कुछ भी जो बीता हुआ है, जो बीत चुका, वो कुछ भी याद नहीं दिलाना चाहते, आ, क्योंकि इनको पता है कि वो सारी चीज़ें हर्ट करेंगी। तो ये ये मुझे ऐसा दिखाई देता है कि इनके पास अभी देने के लिए आपको कोई कमिटमेंट वगैरह नहीं है और इनके मन में एक डर है, आपकी तरफ आना चाहते हैं लेकिन उससे पहले भी एक डर आ जाता है इनके मन में कि आ, बड़ी मुश्किल से आप संभले होगे और फिर से ये आएंगे, दो दिन बात करेंगे, तीसरे दिन कहेंगे कि मैं नहीं कमिटमेंट नहीं दे पाऊँगा या कमिटमेंट नहीं दे पाऊँगी, तो फिर से आप हर्ट होगे। तो ये मुझे ऐसा ऐसा लगता है जैसे कि उस चीज़ को रिपीट नहीं करना चाहते हैं दोबारा, इस वजह से भी अपनी फीलिंग्स को कंट्रोल कर जाते हैं कि इनका बहुत मन तो करता है बात करने का, लेकिन बात करने से पहले ही रुक जाते हैं क्योंकि इनका ऐसा लगता है कि शायद आपको फिर से अगेन हर्ट होगा और वो चीज़ें नहीं चाहते हैं। ये अपनी रियल फीलिंग्स को आपसे हाइड कर रहे हैं, अपनी रियल फीलिंग्स को आपसे छुपा रहे हैं और उनकी रियल फीलिंग्स ये हैं कि ये आपको बहुत याद करते हैं। ओके, एंड आपसे प्यार भी करते हैं, आपसे बात भी करना चाहते हैं, आपके साथ भी रहना चाहते हैं, बट ये सारी फीलिंग्स को ये छुपा रहे हैं। ये हर चीज़ को ऑब्जर्व करने की कोशिश कर रहे हैं, देख रहे हैं क्यों, क्या, किस लिए ये सारी चीज़ें हो रही हैं। इनके मन में ऑलरेडी सवाल चल रहे हैं, लेकिन ये ऑब्जर्व कर रहे हैं चीज़ों को कि ये हो रहा है तो क्यों हो रहा है, किस लिए हो रहा है, किस वजह से हुआ। तो ये सारी चीज़ों को बैठ कर के एनालाइज करना, समझना, ऑब्जर्व करना, तो यही सब इनकी एनर्जी चल रही है कि ये ऑब्जर्व कर रहे हैं बहुत ज़्यादा।
चीज़ों को ऑब्जर्व करने की जो है ये कोशिश कर रहे हैं, एनालाइज करने की कोशिश कर रहे हैं। Alright, so yeah thank you so much guys. ये थी आप लोगों के लिए एक छोटी सी रीडिंग। आई होप आपसे रेजोनेट की हो, आई होप आपको पसंद आई हो। रेजोनेट की हो तो मुझे बताना ज़रूर कमेंट बॉक्स में। पसंद आई हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलना। मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट रीडिंग में, तब तक अपना ख्याल रखें। Bye bye, take care, see you again.